हेलो आज मैं आपको एंग्जाइटी के बारे में बताने वाला हूं एंग्जाइटी मतलब चिंता फिकर ऐसा बोले जाता है कि 21 सथी है 21 सेंचुरी तो इसमें सबसे जाना प्राब्लेम जो लोगों को वो है वो है चिंता का टेंशन, एंग्जाइटी चिता जो है ना चिता वो मरे हुए आदमी को जलाती है और चिंता जो है वो जिन्दे आदमी को जलाती है जिन्दा आदमी जाज जाएंगा आज ऐसा है कि छोटी-छोटी बातों के ऊपर गट्टी को चिंता आ रही है। छोटी-छोटी बात है। जैसा बच्चा है तो उसको चिंता है कि पढ़ाई कैसे करें। तो उनके माबाब को चिंता रही है कि अपना बच्चा पढ़ाई करेंगा। फिर बच्चा को चिंता है कि मेडिकल में जाना इंजिरिंग में जाना और कोई कोर्स लेना उसकी चिंता उसको लगे रहती है। तो बच्चे बड़े हो गए तो बच्चे को कोई मतलब कोई नशा को करेंगा क्या कोई गलत संगत में है क्या कोई लड़की जाता फैशन कर रहे है क्या यहां कई WhatsApp पे Facebook के उपर जाता काम कर रहे हैं उनके वह चिंता पालग लोगों को रहती है। फिर पालगों को शादी की चिंता रहती है पैसी की चिंता रहती है लोगों को पैसा ता ऐसा है कि कितना भी कमाया तो भी कम लगता है। पैसे की चिंता है, कोई बिमारी हो जाएंगे उसकी चिंता है, प्रमोशन मिलेंगा नहीं मिलेंगा उसकी चिंता है, बॉस क्या बोलेंगा, ट्रांसफर मिलेंगी नहीं मिलेंगी, ट्रांसफर होंगी की नहीं होंगी, हमको ट्रांसफर होना नहीं है, हो जाएंगे तो क्या होगा और चाहिए और नहीं हो रहे तो क्या होगा तुर दरफ है या कोई बड़ी बीमारी हो जाएंगे या हाट इटाइक आ जाएगा दिल का दोरा पड़ेगा या मैं फेल हो जाउंगा धंडा कैसे चलेगा गौर्मेंट के नए रिजुलेशन कैसे क्या क्या कआएंगे फिर उसमें मेरी दंदे क्या होगा धंदा चाओप़ होंगा क्या कल मुझे कल मेरी दंदे के उपर कोई असर हो णोगया और मुझे खर बैठना पड़ा तो कल दिवा संगर्षए का कोई संहर्ष है, उनके साथ में नहीं पतरी है, सासरश गे सात में नहीं पतरी है. तो ऐसे अनेक कारण सामने है , कि जसके वज़द से हमको दिमाग में continually tension आती रहता है .. तो मैं हरॉदम मेरे व्रक references में बोलते रहता हूं , जो मैं हिपनाडिसम के वरकषा आप लेता हूं, उसमें हर्दम बोलते रहता हूं कि वही कितने लोगों को टेंशन नहीं चाहिए। तो सर्वात उफ़ करते है। किसको टेंशन नहीं चाहिए। मैं बुलोंगा ओठेंशन आपको नहीं चाहिए। तो आपको जाना पड़ेगा मरगड में, जहान डेड़ बोडिस है, कि जहान वो लोग, मतलब, जो लोग महाँ सोय हुए या जो लोगो जलाया हुआ है, वो लोग मुरे हुए उनको चिंदा आएंगी नहीं, जो जिन्दा है, जो जीवन जीरा है उसको चिंदा आएगी, कुछ चिंता होना है तो कुछ मत करो, जो आपको चिंता नहीं जाए तो घर में जाके बैटाओ, सो जाओ, और तभी भी चिंता हो जाएंगी, कुछ ना कुछ, कि मेरको दिन आएगी नहीं, क्योंकि अभी एक आदमी था, वो रिटार्ड हो गया, भी कुछ प्राब्लम ही नही है, 17-18,000 रूपे महीने की, और घर में बैटा हुआ है, मैं आपको चिंता तो कुछ नहीं होंगी, तो रोज मरा की सुछ जिंदगी है, इसमें चिंता आने वाले, उसमें प्राब्लम्स आने वाले, टेंशन आने वाले, और इसमें फिर हमने उसको कैसा फेस करना, उसका कैस सामना करना वो महत वगा है, क्योंकि वो चिंता आएंगी, प्राब्लम्स आएंगे, हम इदी उसका टेंशन लेंगी, तो होंगा क्या, मेरा ब्लेड प्रेशर बढ़ेगा, मुझे डाइपेटीस होंगा, शकर की बिमारी होंगी, मुझे अस्तमा आजाएंगा, मुझे बदर होते हैं, और बदन की बिमारियां काफी हो जाती है, चिंता की वज़े से, सरदर्द होता है, माइगरेन के अटेक आते है, भूख नहीं लगती, इतने सारे प्राब्लम है चिंता की वज़े से, तो भी इसका हल क्या है, करना क्या है, तो हम यह बताते हैं, कि आप कोई धंदे में करो, बिजिनेस में करो, या ऐसा काम कोई तर भी ऐसा बड़ा खड़ा करो, वो सोशल वर्क हो सकता है, या कोई ट्रस्क की स्तापना करो, या आपके बिजिनेस में ऐसा कुछ तर भी बड़ा काम करो, कि वो लोगों के लिए होंगा, ऐसे कुछ तर भी बड़ा काम क प्रविश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्वि Self Hypnosis करना चीए, Self Hypnosis में होता क्या है, कि आप खुद चेर पे बैटे है, इजी चेर पे बैटे है, रिलाक्स बैटे है, और पहले शवासन की पूजिशन आप लेते हो, पहले शवासन कर लेते हो, मतलब शव जैसा आसन, डेड़ बाड़ी जैसा आसन, वो शवासन, तो आपने प पूरा बदन रिलाक्स करने के बाद में, खुद ने खुद को सूचना देने की है, तो पहर रिलाक्स हो गए, उटने पहर, पेट, पीट, कमर, पूरे हाथ, बदन, वोगरे, पूरा बाड़ी में रिलाक्स कर रहा हो, और completely बाड़ी रिलाक्स करने की सूचना अपने आपको करनाता है, जहां जहां मुझे चिंता आती है, वो जो है सिचुएशन, वो सिचुएशन में मेरे सामने लाना, कलपना में, और वो प्रसंग में सामने लाया, मेरे कलपना में सामने लाया, और वो सिचुएशन में, वो घटना में, मैं शान्ती से, रिलाक्स होके, दिमाग श picture अपने आपका देखना I imagination वह gonna Machina कर रहा हूं और सामना करके मतलब relaxed वाॉर में relaxed होकर उसका सामना करके दिर अच्छा और मुझे अच्छा लग रहा है और सब तरह ठीक ते हुआ मैं upset ने हुआ मैं घुसानी हुआ मैं tension में ने हूँ और पुरी पावर के साथ में, पुरी शक्तिशाली रुप से उसका मैं सामना कर रहा हूं, पुरी रिलाक्स होके सामना कर रहा हूं, ऐसा पिक्चर देखना आखों के सामने, और जब आप ऐसा पुरा सामना करने का पिक्चर देखते हो, सबेरे दोपेरे शाम को, कम से कम दो बार तबी, स वो हम इसको पहुत जो की सामना रे हैं उसको मैं फेस कर रहा हूं जो गती के साथ में आपकी सी बाक्शी करना कि मैं क कुछ का म कर रहूं या कोई भी मतलब ढाइ भी का मी सा का म उन diz MS region एसे बार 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 जब आप subconscious mind को hammering करेंगे definitely निश्चित रूप से मैं आपको बताता हूँ कि आपको उसमें फायदा होगा तो ये आप definitely करो और आप चिंतामुक्त जीवन जी सकते हैं चिंतामुक्त आप जीवन जीएंगे तो काभी सारी बीमारियां जो है बदन की उससे भी आप पूरी तर अच्छे हो जाएंगे तो वो कीजेगा ये जो YouTube पे शेर करो आप ये आप देख रहे हो वीडियो ये शेर करो लोगों बताओ या और हमारे चैनल को भी आप सब्सक्राइब कर सकते हैं ताकि मेरे सा काफी सारी वीडियो आपको देखेंगे हो सो थैंक यू बेरे मच